Class 10th का मैथ्स का चैप्टर नंबर 12 जिसका नाम है Area Related to Circles, इस चैप्टर की Exercise 12.3 के question number 13 को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Exercise 12.3 का question number 13 सॉल्व करते हैं। In figure a square O A B C is inscribed in a quadrant O P B Q. देखो ये वाली फिगर हमें क्वेश्चन में दे रखी है। ये जो क्वाड्रेंट है ना, ओ पी फिर बी से होते हुए क्यू तक जाना है, ओ पी बी क्यू, इस क्वाड्रेंट के अंदर ना एक स्क्वायर बना दिया है। If O A is equal to 20 centimetre, ये स्क्वायर की जो साइड है ना वो हमें दे रखी है 20 सेंटीमीटर। एक बात बताना, ये जो 20 सेंटीमीटर है क्या ये रेडियस है? रेडियस नहीं है। ओ से लेकर ए तक सिर्फ इतनी लेंथ, मतलब स्क्वायर की साइड दे रखी है 20 सेंटीमीटर। रेडियस तो ओ से लेकर पूरा पी तक जाना पड़ेगा तो क्वाड्रेंट का रेडियस बनेगा। Find the area of the shaded region. ये देखो फिगर में जितने हिस्से को शेड किया हुआ है ना, ये वाला और ये वाला, इन दोनों पोर्शंस का कंबाइंड एरिया हमें निकालना है, तो काफी आसानी से निकल जाएगा। पूरे के पूरे क्वाड्रेंट के एरिया में से अगर हम ये बीच वाले स्क्वायर का एरिया माइनस कर दें तो ऐसा करने से हमारे पास ये दोनों शेडेड पोर्शन का एरिया निकल आएगा। तो एरिया ऑफ शेडेड रीजन होगा area of quadrant minus area of square. अब इस क्वेश्चन के अंदर ना क्वाड्रेंट का एरिया निकालना पड़ेगा, और क्वाड्रेंट का एरिया निकालने के लिए आपके पास रेडियस होना जरूरी है ना, तो रेडियस दे नहीं रखा, रेडियस पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा। एक बात बताओ, ये ओ से लेकर पी तक की लेंथ ज्यादा होगी या ओ से लेकर क्यू तक या ओ से लेकर बी तक, इन तीनों में से कौन सी लेंथ ज्यादा होगी? तीनों की तीनों लेंथ बराबर होगी ना, क्योंकि रेडियस है। क्वाड्रेंट का ओ से लेकर पी तक ये भी क्वाड्रेंट का रेडियस ही होगा, ओ बी ये भी रेडियस होगा, ओ क्यू ये भी रेडियस होगा। लेकिन ओ से लेकर बी तक ये वाली जो लेंथ है वो बीच वाला जो स्क्वायर बना हुआ है ना, उस स्क्वायर के डायगोनल के इक्वल है। तो हमें स्क्वायर की साइड दे रखी है, अगर इस इंफॉर्मेशन को यूज करके किसी तरह से हम ये वाला ओ से लेकर बी तक ये वाला डायगोनल निकाल लें, ओ बी को ना ज्वाइन कर देते हैं, ये साइड हमें दे रखी थी ना, ये ओ से लेकर बी तक ये वाला डायगोनल पहले निकाल लेते हैं, तो हमारे पास क्वाड्रेंट का रेडियस आ जाएगा। एक बार आपके पास रेडियस आ गया, फिर आपके पास सारे पैरामीटर्स हैं, फिर हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम ये क्वाड्रेंट का रेडियस निकालना चाहते हैं, तभी हमने लिखा है रेडियस ऑफ क्वाड्रेंट जो कि ओ बी के इक्वल है। अब देखो ओ बी की लेंथ निकालने के लिए ये वाला जो ट्रायंगल है ना, O A B, O A B, इस ट्रायंगल के अंदर हम पाइथागोरस थ्योरम को यूज करेंगे। हाइपोटेन्यूज का square is equal to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर।
दोनों की दोनों साइड्स, ये साइड भी 20 होगी, ये साइड भी 20 होगी, क्योंकि स्क्वायर है ना, स्क्वायर के सारे के सारी साइड्स एक दूसरे के इक्वल होती हैं। तो ओ ए की वैल्यू भी 20 है और ए बी की वैल्यू भी 20 है। 20 का स्क्वायर होता है 400, 20 <clears throat> का square 400, 400 plus 400 is equal to 800। अभी ये ओ बी स्क्वायर की वैल्यू आई है, लेकिन हमें तो एग्जैक्ट ओ बी की वैल्यू चाहिए। तो यहाँ पे आप लिखोगे taking square root on both sides. Square root लेने की वजह से यहाँ से स्क्वायर हट जाएगा और यहाँ पे स्क्वायर रूट आ जाएगा। 800 के आपने प्राइम फैक्टराइजेशन कर देनी है। आप चाहो तो ऐसे डायरेक्टली भी लिख सकते हो, 20 into twenty into two multiply करके 800 ही आता है। ये 20 का तो पेयर बन गया ना, तो यहाँ से 20 बाहर आ जाएगा, ये वाला 2 अंदर ही रह जाएगा, तो 20 रूट टू सेंटीमीटर ये हमारे पास ओ बी की लेंथ आ गई है। और जो ओ बी की लेंथ है वो क्वाड्रेंट का रेडियस है, तो ये हमारे पास रेडियस निकल आया। अब आगे चलते हैं, शेडेड रीजन का एरिया निकालते हैं। अब अपने आंसर में ऐसे लिखोगे, area of shaded region is equal to area of quadrant minus area of square. ये पूरे के पूरे क्वाड्रेंट के अंदर से अगर ये बीच वाले स्क्वायर के एरिया को माइनस कर दें तो ऐसा करने से हमारे पास शेडेड रीजन का एरिया निकल आएगा। तो क्वाड्रेंट के एरिया का फॉर्मूला होता है one by four of pi r square. जो क्वाड्रेंट है वो सर्कल का 1/4 होता है, तो उसके एरिया में डायरेक्टली आप ये लिख सकते हो one by four of pi r square minus का माइनस, और स्क्वायर के एरिया का फॉर्मूला होता है ए स्क्वायर। यहाँ पे ए स्क्वायर की साइड को रिप्रेजेंट करता है। वैल्यूज पुट करते हैं, वन बाय फोर का वन बाय फोर, पाई की वैल्यू 3.14। question में बोल दिया ना कि use pi is equal to 3.14, तो फिर आपने पाई की वैल्यू 3.14 ही पुट करनी है। अगर question में बोला ना गया होता फिर आपकी मर्जी होती है, चाहे 22/7 पुट करो चाहे 3.14 पुट करो। तो पाई की जगह पे आपने 3.14 पुट करना है। और रेडियस, ये क्वाड्रेंट का रेडियस आया था 20 रूट टू, स्क्वायर है तो हमने भी स्क्वायर लगाया, माइनस का माइनस, और ए की वैल्यू 20 है, स्क्वायर की साइड 20 है, स्क्वायर का स्क्वायर लगा दिया, सारी वैल्यूज पुट कर दी। अब कैलकुलेट करते हैं आगे, वन बाय फोर का one by four, three point one four भी एज इट इज, 20 का स्क्वायर 400 होता है और रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो वो 2 बन जाएगा, स्क्वायर करने की वजह से रूट हट जाएगा, और यहाँ पे 20 का square is equal to 400। ये 400 को 4 से डिवाइड करोगे तो 100 आ जाएगा, 100 से 3.14 को मल्टीप्लाई करेंगे तो डेसिमल पॉइंट दो स्टेप आगे चला जाएगा, ये 314 बन जाएगा, और ये वाला 2 एज इट इज, ये माइनस फोर हंड्रेड का minus four hundred as it is. ये 314 को 2 से मल्टीप्लाई करो तो 628 आता है, इसमें से 400 माइनस किया तो 228 आ जाता है। This is the answer. और पूरी कैलकुलेशन हो जाने के बाद लास्ट में आपने यूनिट जरूर लगाना है, सेंटीमीटर स्क्वायर, तो 228 सेंटीमीटर स्क्वायर वो इस शेडेड पोर्शन का एरिया है।